आजकल के नए MCU फैंस को लगता है कि जो MCU की शुरुआत है वो हुई है एवेंजर इन्फिनिटी वॉर्स और एवेंजर एंड गेम से। लेकिन इनको कौन बताए कि MCU की शुरुआत यहाँ से नहीं हुई है। MCU की शुरुआत हुई है 2008 की iron man movie से। अब कुछ लोग बोलेंगे हल्क से हुई है, बट नहीं नहीं नहीं, वो हम कहना नहीं मानेंगे फ़िलहाल आज के एपिसोड के अंदर। आज हम बात करने वाले हैं iron man 1 की और क्यों ये एक ऐसी मूवी है जिसमें इतने सारे फॉल्ट होने के बावजूद भी कहीं से ही परफेक्ट नहीं है मूवी, बट फिर भी इस मूवी ने MCU की शुरुआत की। हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam, let's begin this video.
There's very little hope for these refugees. Refugees who can only wonder who, if anyone, will help.
जब फर्स्ट iron man आई थी तब लोगों के अंदर उस मूवी के लिए कोई भी कॉन्फिडेंस नहीं था। है मार्वल को भी नहीं पता था कि क्या होने वाला है, क्योंकि 2008 में मार्वल जो है एक फाइनेंशियल क्राइसिस से निकल रहा था। और जब कहते हैं ना कि जब कुछ भी समझ में नहीं आता तो जो तीर छोड़ना वो छोड़ दो, और मार्वल ने यही किया। मार्वल ने iron man नाम का तीर छोड़ा और सबने उसको ले लिया। तो iron man 2008 के अंदर जब आई थी तब मार्वल को ये पता नहीं था कि उनकी डायरेक्शन क्या है। कॉमिक बुक जो बिजनेस था उनका वो ऑलमोस्ट फेल होने वाला था, बैंक कर्सी के ऊपर मार्वल पहुंच गया था और कहीं ना कहीं हर जगह से एल लगे हुए थे मार्वल की। मतलब मार्वल ये सोचा था कि यार क्या करे क्या करे क्या करे, लेकिन उनको पता था कि जो फॉर्मूला है मूवीज का, यानी जो फॉर्मूला है सुपर मूवीज का, वो काम कर रहा है। क्योंकि इससे पहले एक्समैन 1 और एक्समैन 2, स्पाइडरमैन 1 और स्पाइडरमैन 2 आ चुकी थी। तो मार्वल ने सोचा कि क्यों ना इस फॉर्मूले को एक साथ जोड़ा जाए और एक ऐसी मूवी बनाई जाए, एक ऐसे कैरेक्टर पर जो कि ज्यादा लोग जानते तो नहीं है, लेकिन उसकी मूवी देखेंगे जरूर। और आ गई हमारे सामने iron man. कास्ट की बात करें तो कास्ट में सबसे पहले थे रॉबर्ट डाउनी जूनियर, एक ऐसे फेल्ड एक्टर जो कि नशे की लत में पड़े हुए थे। जी हाँ, मार्वल को ना जब ये कास्टिंग की गई थी तो मार्वल को बिल्कुल भी भरोसा नहीं था। यहाँ तक कि जॉन फैवरो जो कि इस मूवी के डायरेक्टर हैं, उन्होंने बोला कि मैं एक बार्गेन कर रहा हूँ रॉबर्ट डाउनी जूनियर के ऊपर और मुझे समझ नहीं आ रहा कि किस एक्टर को कास्ट करूं, क्योंकि टॉम क्रूज ने मना कर दिया था। उन्होंने बोला भाई मुझे ये मूवी नहीं करनी है क्योंकि मैं चाहता हूं अपना थोबड़ा दिखाना, क्योंकि टॉम क्रूज बहुत हैंडसम एंड स्मार्ट है। तो उन्होंने बोलता कि मैं हेलमेट तो नहीं पहनने वाला। जब ये बात मार्वल को पता चली कि टॉम क्रूज ने उन्होंने मना कर दिया है, तब एक फेल्ड एक्टर को लाया गया जिनका नाम था रॉबर्ट डाउनी जूनियर। अब Robert Downey junior failed actor कैसे हैं? क्योंकि उन्होंने इससे पहले किसी बड़ी चीज के अंदर काम नहीं किया था। हाँ, उन्होंने भी बहुत सारे प्रोजेक्ट किए थे, लेकिन उनकी लाइफ ही लगी पड़ी थी। जी हाँ, हर तरफ से उनको एल मिल रहा था और हर जगह से वो डिफीट ही पा रहे थे। यहाँ तक कि उनका एक लॉन्ग बैटल था ड्रग्स को लेकर, क्योंकि ऑब्वियसली आपको पता है उनकी हिस्ट्री में अगर आप जाएंगे तो बहुत सारी चीजें उन्होंने की है, उनकी लाइफ में बहुत बैड बैड सिचुएशन हुई है। लेकिन फिर भी मार्वल ने उसके ऊपर बार्गेन खेला और जॉन फैवरो ने उसके ऊपर बार्गेन खेला और iron man Marvel cinematic universe की शुरुआत कर कर बन गई एक ऐसी मूवी जिस मूवी ने बहुत सारा पैसा कमाया, पैसा ही नहीं कमाया सिर्फ और सिर्फ शान और शौकत और बहुत सारा लव भी लिया हमारी सारी ऑडियंस से। और ऑडियंस को अब ऐसा लगने लगा कि शायद मार्वल कुछ नया करने वाला है। एक्समैन स्पाइडरमैन वाली जो मूवीज आ रही थी उनकी कॉपी पेस्ट नहीं कर रहा, वो कुछ नया वो करना चाहते हैं। और इसकी शुरुआत हमें देखने को मिली 2008 के आयरन मैन के अंदर ही, जहां पर एंड में निक फ्यूरी आता है और बोलता है मैं बात करना चाहता हूँ अवेंजर्स इनिशिएटिव के बारे में। देखो तब हमें नहीं पता था अवेंजर्स इनिशिएटिव क्या है, तब मार्वल को भी नहीं पता था कि अवेंजर्स इनिशिएटिव के अंदर क्या करना चाहते हैं। बट हाँ, एक विजन था केविन फाइगी का, एक विजन था जॉन फैवरो का, एक विजन था रॉबर्ट डाउनी जूनियर का कि कुछ ऐसा बना के दिखाएंगे अब हम मार्वल की तरफ से कि भाई लोगों को तो बहुत मजा आने वाला है। लेकिन आपको नहीं पता तो बताया था ओरिजिनल जो स्क्रिप्ट थी जहां पर जो हमारा निक फ्यूरी वो आके बोलता है कि मैं आपसे अवेंजर्स इनिशिएटिव के बारे में बात करना चाहता हूँ। ओरिजिनल स्क्रिप्ट के अंदर आयरन मैन के साथ साथ स्पाइडरमैन, हल्क और वॉल्वरिन का भी मेंशन था। मुझे कहीं पर क्लिप मिलेगी तो मैं जरूर दिखाऊंगा।
As if gamma accidents, radioactive bug bites, and assorted mutants weren't enough, I have to deal with a spoiled brat who doesn't play well with others and wants to keep all his toys to himself.
Who the hell are you?
Nick Fury, director of S.H.I.E.L.D. I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.
What are we avenging?
Whatever the hell we want.
अब इस सीन से ये तो क्लियर हो चुका था कि फ्यूचर के अंदर आप अवेंजर्स देखने को मिलेंगे। जो ओल्ड कॉमिक बुक फैंस थे वो तो एक्साइट हो गए थे, जो नए कॉमिक बुक फैन थे उनको नहीं पता था। उनको लगा था कि वन एंड डन वाली सिचुएशन है, आयरन मैन आई है, अच्छी हिट हो गई है, पैसा बढ़िया कमाया है, मूवी बढ़िया है, लेकिन क्या इसको मार्वल रिपीट कर पाएगा, इसके बारे में हम फ्यूचर के अंदर बात करेंगे। लेकिन इस मूवी के अंदर उन्होंने ऐसी ऐसी चीजें दिखाई ना जो कि हम सोच भी नहीं सकते। सबसे पहले इस मूवी के पॉजिटिव पॉइंट्स, पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो मुझे इस मूवी की सीजीआई 2008 के हिसाब से बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आप इसकी सूट को देखेंगे ना, आयरन मैन के सूट को, तो वो जो मेटल वाली फील होती है, वो जो लोहे वाली फील होती है, हालांकि सही नहीं है ऐसा बोलना क्योंकि ये जो पूरा पूरा सूट है ये तो सोने और टाइटेनियम से बना है जो कि टोनी स्टार्क ने खुद कहा था, बट जो मेटल की फील होती है वो हमें देखने को मिलती है। वो हेलमेट जो MCU पहनाता था पुराने टाइम में, अब तो नैनो कर दिया सब कुछ, वो भी इसके अंदर देखने को मिलता है। साथ साथ अगर कैरेक्टर्स की बात करें तो Robert Downey junior playing as Tony Stark, I think इससे बढ़िया कोई भी कास्टिंग नहीं हो सकती थी। ग्वेनेथ पैल्ट्रो जो थी वो हमारी पेपर पॉट्स प्ले कर रही थी, जो कि टोनी स्टार्क की कहानी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसने टोनी स्टार्क के अंदर हाथ देकर, मतलब छाती में हाथ देकर उसके आखिरी एक्टर लगाया था, तब से बहुत इंपॉर्टेंट वुमन की थी। रॉबी, जिनका दोबारा से कभी कोई समय आया ही नहीं, मतलब मूवी के अंदर एक डायलॉग है नेक्स्ट टाइम बेबी, लेकिन इस बंदे का नेक्स्ट टाइम कभी आया ही नहीं। <laughs> जिन लोगों को नहीं पता बताता हूँ, रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने इनको रिप्लेस करवाया था और डॉन चीडल को लेकर आए थे। या फन फैक्ट विद सचिन। इसके अलावा इस मूवी के डायरेक्टर जॉन फैवरो, जो कि खुद ही मूवी के अंदर एक्ट कर रहे हैं एज हैप्पी होगन, जो कि टोनी स्टार्क का बॉडीगार्ड होता है। और फर्स्ट मूवी के अंदर दिखाया गया है कि Tony Stark is a fucking asshole, उसे किसी भी चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता, यहां तक कि जब रिपोर्टर्स के पास रिपोर्ट लेने आती है वो उसके साथ भी सो जाता है। मतलब यार लाइफ हो तो ऐसी, पैसा, पावर, दारू, लड़की। <laughs> अब ये तो हो गई वो सारी की सारी बातें जो कि इस मूवी के अंदर पॉजिटिव थी, लेकिन इस मूवी के अंदर नेगेटिव भी बहुत थे। एक वीक विलन ओबेडिया स्टेन कोई ज्यादा अच्छा विलन नहीं था, हालांकि उसका कैरेक्टर आर्क बहुत अच्छा था कि वो टोनी की जो कंपनी है उसको हथियाना चाहता था, उसके बाद टोनी को अफगानिस्तान में उसने कैप्चर करवाया, फिर आयरन मॉन्गर वाला सूट बनाया और वो आर्क रिएक्टर वाली कहानी, that was perfect. But मुझे लगता है कि iron man 1 का जो विलन था ना, that was a very very weak villain, और उसकी जो ओरिजिनल स्टोरी थी ना वो और ज़्यादा अच्छे तरीके से फ्लश आउट करी जा सकती थी। बट कोई बात नहीं, मार्वल ने ट्राई किया, आयरन मॉन्गर को विलन बनाया और iron man versus iron monger हमें देखने को मिला। हमें तो पता था कि भाई टोनी स्टार्क जो है वो कभी ना कभी तो मरने वाला है, लेकिन इस मूवी के अंदर ऐसा नहीं हुआ। एंड के अंदर जब आर्क रिएक्टर फटता है और टोनी स्टार्क का जो आर्क रिएक्टर है वो फड़कने लगता है, तब 2008 वाली ऑडियंस सोच रही होगी कि भाई ये बंदा मर जाएगा, बट वो बच जाता है। अब आपने 2019 के अंदर देखी एवेंजर एंड गेम, जहां पर थानोस के सामने जब iron man होता है तब इन्फिनिटी गॉन्टलेट का इस्तेमाल करके वो बोलता है i am iron man.
And I am Iron Man.
तब भाई गूज़बम्प्स आए, तालियां बजी, लोग पागल हो गए, सीट फाड़ दी, पता नहीं क्या क्या करने लग गए। बट उस मोमेंट का इंपैक्ट आपके ऊपर 1% भी नहीं होता अगर आपने 2008 का ये डायलॉग ना सुना होता तो।
The truth is, I am Iron Man.
इस डायलॉग के अंदर ना रॉबर्ट डाउनी जूनियर का टोनी स्टार्क पूरा समराइज हो जाता है। पहला, उसको फर्क नहीं पड़ता कि कोई उसके बारे में क्या सोचता है, क्योंकि वहां पर जर्नलिस्ट बैठे होते हैं जो कि बोल रहे होते हैं कि आप तो वो नहीं थे कम से कम, तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरा, वो चाहता है फेमस होना, वो चाहता है वर्ल्ड के अंदर अपना नाम बनाना। वो मौका देखता है कि अगर मैं अपने आप को बोल दूंगा कि मैं iron man हूं तो फेमस तो हो ही जाऊंगा ऑब्वियसली, और वो अपने आप को बताया था कि मैं ही हूं iron man. इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोनी स्टार्क एंड में हंसता है, बिल्कुल हंसता है वो। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि अब बहुत सारी चीजें ऐसी होने वाली है जो कि वो करना चाहता था, क्योंकि वो अब एक मसीहा बन चुका है, एक सुपर हीरो बन चुका है और वो पता नहीं वर्ल्ड के अंदर क्या क्या करने वाला है। पूरा कैरेक्टर एक ही डायलॉग के अंदर समराइज हो सकता है, i am iron man. चाहे वो 2008 की मूवी उठा के देख लो आप, उसके अंदर आपको ये सारे ट्रेट मिलेंगे। लेकिन अगर ये 2019 के अंदर सेम डायलॉग अगर आप देखते हो जो कि एवेंजर एंड गेम के अंदर था, जब वो बोलता है i am iron man, तब वो वाला iron man 2008 वाला iron man और इस iron man में बहुत ज्यादा फर्क है। क्यों? क्योंकि उस वक्त उसके अंदर घमंड था, वो लड़कियों को पसंद करता था, वो दारू पीता था, वो सेल्फिश था, वो पता नहीं क्या क्या करता था। बट 2019 का जो iron man है वो टोटली डिफरेंट है। वो जानता है कि सेक्रीफाइस अगर मैं करूंगा तो मैं तो मर जाऊंगा, लेकिन यूनिवर्स बच जाएगा। तो हाँ, उसका जो सेल्फिश वाला जो रीजन था वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। साथ साथ वो अपने फ्यूचर के लिए सोच रहा है, मतलब अपना फ्यूचर यानी उसकी बेटी का फ्यूचर, उसकी वाइफ का फ्यूचर, साथ में एवेंजर्स की टीम का फ्यूचर, जो कि पहले वाला टोनी स्टार्क बिल्कुल भी नहीं सोचता था। ये होता है एक परफेक्ट स्टोरी आर्क, जहां पर 2008 में आपको दिखाया गया कि अगर आपको टोनी स्टार्क नाम का बंदा मिलेगा तो भाई एक नंबर का गांडू आदमी है, लेकिन 2019 वाले टोनी स्टार्क से अगर आप मिलोगे तो आप उसके सामने हाथ जोड़ के बोलोगे क्या बात है भाई साहब, यूनिवर्स के लिए सेक्रीफाइस आपने किया है। तो ये है वो पूरी स्टोरी iron man 1 की, और मैं iron man 1 के ऊपर बहुत टाइम से बात करना चाहता था बिकॉज ये मूवी ना कहीं से परफेक्ट नहीं है जैसे कि मैंने बोला, लेकिन ये मूवी को इसकी कहानी, इसका डायरेक्शन, इसके एक्टर्स और इसका जो फ्यूचर बिल्डिंग एक्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा यूनिक बनाता है, जो कि हमने 2008 से पहले कहीं नहीं देखा था, मतलब किसी ने अटेम्प्ट भी नहीं किया था, बट मार्वल ने करके दिखाया और फाइनली हमें दी iron man 1। तो इस वीडियो के अंदर अगर आपने अभी तक देख लिया है और 2000 लाइक तुम नहीं करवा रहे हो तो भाई, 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 क्या तो कुर्सी फेंक दो उठा के अपनी। 2000 लाइक का हम रखते हैं और आई होप आप करा देंगे, 2000 लाइक पूरे करा देना। comment सेक्शन बताना कि iron man आपको कैसे लगी थी। भाई देखो iron man का लव जो है वो कभी जिंदगी में खत्म नहीं होगा, चाहे कोई कुछ भी बोल ले, चाहे 2019 में टोनी स्टार्क मर गया हो, बट हमारे दिलों में वो अभी भी जिंदा है। और एवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स में तो वो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर वापस आएंगे, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, यहाँ पे क्लिक करके जरूर देखना। और अगर गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी 2 के बारे में, sorry guardians of the Galaxy 3 के बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके देखना। Thank you so much for watching this video. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all. और मुझे पता है मैं बहुत तेज बोल रहा हूँ, इसलिए अब बाय।